अब कलर्स टीवी का वो शो जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है जिहां हम बात करहें इश्क में मर जाओं की और इससे जुड़ी एक बहुती खास अपडेट आप सब के लिए आचुकी है जहां पर अब देखने वाले हैं आपकी कैसे कहानी लंडन में कितनी गूलती नजर आईगी आप सब को वहीं आपने देखा जहां शुरू हो एपिसोड इस बात से कि आरोही आती है दीव के पास और उसे बोलती है कि उसके साथ लंडन चले लेकिन दीव उसको साफ मुना कर देता है और उसको बोलता है कि वो जा रहा है तारा के साथ और इस बात से आरोही काफी खुश होती है जहां पर इसके बाद ही आपने देखा दीव और आरोही पहुंचते हैं लंडन में जहां पर लंडन में जहां पर लंडन में आरोही डूपने लग जाती है अपनी भावी को और घर पहुँचकर वो निकल जाती है घर से बाहर जहां पर उसको कहीं भावी का कुछ पता नहीं चल पाता और वो पूरे दरदर की ठोकरे खाती है अधरोधा कि अतने में उसके पास आता है लीप और उसे बोलता है कि उसके ड्रैस एक्दम से चैंज कैसे हो गई और इस बात से काफी शॉकट रह जाती है क्योंकि उससने ड्रैस चैंज कर ई ही नहीं आकिरकार इस बात के पीचे क्या सच है यह हम आपको बताते हैं वहीं आपने देखा जहाँ पर पूरे एपिसोड में आपने ही देखिया कि कैसे आरोही को सारे बोलते हैं उदर जाने को जहां भावी है लेकिन उसे भावी दुकाई नहीं मिलती और आखिर हम उसके सामने आती है तारा जोगर्मने जहां पर वो तारा को देख कर काफी ज़्यादा शौक रह जाती है और वो समझ नहीं पाती कि तारा यहां कैसे आगाई और कैसे जिन्दा है वो कोई अगर बात करे आने वाले टैकी जिसमें अब देखने वाले हैं लंडन में तारा को देख आरोगी के खोश्ट उड़ जाएंगे और आरोगी नहीं परचान पाईगी क्या कि कार तारा यह सब कैसे कर रही है और क्या है भावी का राज तोपनीज की रपोर्ट